तुम annoy हो गए होगे, बार-बार procrastinate करने से, ऐसे तुम एक चीज को हजार बार करते हो, पर तब भी तुमको कोई results नहीं मिलते, and तुम सोसते हो कि भाई ये कौन सी शक्ति है, जो मेरी बार-बार वाट लगा दे, gym regularly नहीं जा पा रहा, मैं पढ़ाई टाइम पे नहीं कर रहा, and at the end, तुम give up कर देते हो, कि तुमको लगता है कि अगर तुम उस situation में कुछ भी करने का try करो ना, तुम से कुछ नहीं होगा, and exactly at that point, you lose, तुम gym regularly क्यों नहीं जा पा रहे, तुम time से सो क्यों नहीं पा रहे, तुम time से अपने assignment दे क्यों नहीं पा रहे, किसकी गलती है ये, तुम को ये accept करनी पड़े, तुम ये deny करोगे ना, कि मेरी गलती नहीं है, ये इसकी गलती है, XYZ की गलती है, तुम progress नहीं मना पाऊगे, मारी ego जो पहाड पे है ना, उसको थोड़ा कम कर गे, थोड़ा introspect करो, देखो कि मेरी गलती कहाँ पर, क्या मैं सुबह उठके, resolve the consequences of your actions, तुमको जब लगता है कि यार, जीम जाने से मसाली नहीं बन रही भाई, क्या करूं भाई, जीम जाने से मसाली नहीं बनती ही, क्या करते tentangँ बाई, ना तुम तुमरे तुम दो तीन महीने गाए, तुमको कुछ जश्यादा results नहीं मिल है तुमको लगा कि भाई कुछ होता है नहीं इस से मैं छोड़ देता हूँ इस देखो अगर तुम कुछ भी achieve करने जाओगे न ते रुब्री अपॉइंट काल value of disappointment ए चीज atomic habits में बहुत अच्छे से explain की गई है but मैं तुमको एक brief में बता देता value of disappointment means की एक ऐसा point जब तुमको कुछ results नहीं मिलते है like अगर तुम जितना भी try करो न तुमको results नहीं मिलेंगे like बहुत जादा कम मिलेंगे results and इस point पे बहुत जादा लोग demotivate हो जाते हैं बहुत जादा लोग इसी point पे ही quit कर देते हैं तुम जितना भी काम कर रहे हो न जितना में तुम effort लगा रहे हो and तुमको तब भी results नहीं मिल रहे what is actually happening is वो एक-एक results compound हो रहा है वो एक दम से explode करके ऊपर चले जाएगा then you will be out of that value of disappointment बहुत लोगों पे कोई motivation नहीं होती they lack a purpose and उनको results नहीं मिलते इस point पे छोड़ देते हैं अपना काम चाहे वो उनके लिए gym जाना हो gym में उनको results नहीं मिल रहे they are going through a value of disappointment phase वो आँ कुछ भी कर ले results नहीं मिल रहे उनकी strength नहीं बढ़ रही उनकी muscle नहीं बढ़ रही at that point उनको लगता होगा कि I think it's time to just leave it now but that is a wrong perspective आँ को लेंगे यार मेरको नहीं बढ़ा but at a point it will just explode and you will get huge results but good time लगेगा but मेरे साब से you should be grateful for failing देखो यार तेखो तुम हार नी रहे तुम give up नी कर रहे but तुम fail जरूर करोगे तुम हर time fail करोगे mistakes करोगे हर time करोगे obviously करोगे ना but be grateful for that look at failure as an opportunity to improve to get that one step closer to that explosion हर mistakes को हर failure को तुम ऐसे देखो कि यह मेरा एक step है to getting out of this value of disappointment that's why it is so important कि तुम एक ego ना रखो तुम humiliation रखो देखो कि मैं काहा गलती कर रहा हूँ अगर तुम को कुछ लोगों से सीखने को मिल रहा है तुम सीखो जो भी तुम काम करते हो न वो चीच कंपाउंड होती है चाहे तुम कुछ भी कर रहे हो अगर तुम जिम regularly जा रहे हो 6 महिने से वो चीच कंपाउंड होगी तुम 7 महिने पर क्या पता तुमारी strength एकदम से बढ़ जाए क्या तुम एकदम से जलजाल गेन करने लग जाओ क्या पता भाई हो सकता है जरूर हो सकता है यह कंपाउंडिंग तब होती है जब बहुत लोगों को results नहीं मिलते जब बहुत लोग value of disappointment में होते हैं बहुत लोग इसी वक्ती quit कर देते हैं and they just break the compounding effect वो momentum break कर देते हैं and because of that उनको कुछ results नहीं मिलते भाई एक अच्छी physique बनाने के लिए न तुमको शायद 2-3 साल लग जाए minimum भाई जिन लोगों की बहुत तगड़ी physique न वो लोग खुद 5-6 साल से train कर रहे हैं पोच के देखो भाई पाच्छे साल से वो बंदे regular जा रहे हैं उनका compounding effect तो भाई क्या ही तगड़ा होगा don't disrespect the momentum by quitting बिल्कुल मत करना this is a very good example जो मैंने लिया है the value of disappointment जो भी तुम कर रहे हो it will compound you will face harsh failures there is no lie in that तुम करोगे जरूर करोगे तुम अपने मूँ के बल गिरोगे भाई but it is your job to not give up to not break the momentum to not disrespect the momentum वो compounding effect तुम continue रखो and तुम आगे बढ़ते जाओ इसमें कोई luck नहीं है देगो यार यह थोड़ा deep में जाएगा but जब तुम harsh failure experience करते हो न like तुम बहुत बड़ा failure experience करते हो you should have a purpose the why मैं क्यों कर रहा हूँ यह चीज तुम पर यह होना चाहिए and बहुत लोगों पर नहीं होता बहुत लोग बस rewards को देखते हैं कि भाई अगर मैं X करूँगा तो मेरे को y मिलेगा जब उनको failures experience होते हैं उनका मन नहीं करता काम करनेगा because they didn't think about the problems that they will have to face उन्होंने बस rewards के बारे में सोचा and भाई हर बंदा करता है rewards तुम एक्जाम के लिए पढ़ रहे हो तुमारे reward क्या होगा भाई getting good marks on your paper है वो तुमारे reward है पर तुम यह नहीं सोचते कि मेरे को कितनी मैनत करनी होगी पढ़ने के लिए या फिर वो marks लाने के लिए वो फितो एक चीज है न ये तीन चीजे तुमको रोखेंगी quit करने से discipline, willpower and a purpose देखो या एक purpose find करने के लिए न तुमको बहुत deep चाना पड़ेगा मेरे साब से भाई अपने आपको पाच्या दिन के लिए social media से दूर रखो tv बंद करो अपना instagram delete मारो फोड़ा भार गुमना कम करो and journal करो introspect करो करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए कैसे करना चाहिए कैसे नहीं करना चाहिए भाई सब कुछ लिख डालो क्या problems तुम अभी face कर रहे हो क्या problems तुम बाद में face करोगे क्या rewards तुमको चाहिए सब कुछ लिख डालो I cannot make a video on purpose right now अगर मैं बनाऊंगा तो भाई वो दो-तीन घंटे लंबी हो जाएगी दूसरी चीज तुमको एक disciplined mindset बिल करना पड़ेगा and also you need to have willpower मैं उस पर अड़ी दो वीडियो बना रखे है the link for that video will be in my description but yeah man, that's it for now thank you for watching, take care and take action